नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका adda247 में। दोस्तों, रिसेंटली जो हालात पाकिस्तान में चल रहे हैं वो वास्तव में भुखमरी जैसे चल रहे हैं। मतलब आप ये मान सकते हैं कि वहाँ पर लोगों का जीना बहुत ज़्यादा हराम हो चुका है, क्योंकि महंगाई की अगर हम बात करते हैं तो एशिया में सबसे ज़्यादा महंगाई प्रेजेंट टाइम पे पाकिस्तान के अंदर है। इवन श्रीलंका को भी पाकिस्तान जो है पीछे छोड़ चुका है और नंबर वन पे आ चुका है। तो शहबाज शरीफ सरकार के ऊपर एक और जो लांछन है इस महंगाई का वो लगने वाला है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि जो IMF है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, वहाँ से जो बेल आउट पैकेज है इसकी भी कोई बात जो है पाकिस्तान की तरफ से नहीं बन रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, Pakistan inflation outpaces Sri Lanka's as Asia's fastest. तो एशिया में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट अगर हम बात करते हैं, फास्टेस्ट हम बात करते हैं इन्फ्लेशन रेट की, तो उसमें सबसे पहले पाकिस्तान का नाम आ रहा है। और दोस्तों इसको काफ़ी ज़्यादा डिस्कस भी किया जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान के लोग भी इसको काफ़ी बड़ी ट्रेजेडी समझ रहे हैं और वास्तव में वाट ए ट्रेजेडी जो है वो पाकिस्तान के लोग बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर शहबाज गवर्नमेंट को स्लैम कर रहे हैं पाकिस्तानीज, क्योंकि कंट्री के अंदर जो इन्फ्लेशन है वो रिकॉर्ड हाई परसेंटेज पर पहुंच चुका है। इट इज़ 36.4%, जो श्रीलंका से भी ज़्यादा है प्रेजेंट टाइम पे। तो आइए इस चीज़ को डिस्कस करते हैं, काफ़ी कुछ आप जान पाएंगे ए, क्या चल रहा है पाकिस्तान में महंगाई को लेकर। इसे प्रेजेंट करता हूं मैं आपके सामने। मेरा नाम है सौरभ स्वामी। सो दोस्तों, कमज़ोर मुद्रा हो चुकी है पाकिस्तान की और साथ ही साथ फूड क्राइसिस चल रहा है। फूड की जो रेट है बहुत ज़्यादा राइज कर रही है, इसके साथ साथ एनर्जी कॉस्ट भी अपर लेवल पे है। तो पाकिस्तान के अंदर अगर हम बात करते हैं कुल मिला के, तो इन्फ्लेशन जो है वो पीक के ऊपर है। और इस तेज़ महंगाई में पाकिस्तान जो है, जो दिवालिया श्रीलंका हो चुका है उसको भी पीछे छोड़कर अब एशिया में नंबर वन बन चुका है। और इस मामले में एशिया में टॉप का जो एक कांटेदार ताज है वो पाकिस्तान ने अपने नाम कर लिया है। जो जो थ्रोनी क्राउन है वो अब पूरे एशिया में सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के ऊपर आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर 36.4 जो है अप्रैल के अंदर, अप्रैल 2023 में इन्फ्लेशन जो है वो पहुंच चुका है। मतलब आप मान सकते हैं दोस्तों कितनी बुरी हालत जो है पाकिस्तान में लोगों की होगी। और कमाल की बात है, पाकिस्तान स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट ने इस डाटा को रिलीज़ किया है और यहाँ पर जो कंज्यूमर प्राइस जो है उसको इंक्रीज़ कर दिया गया है 36.4%, जो आ, मार्च के कंपेयर में अप्रैल में ज़्यादा है। और ये 1964 से अगर हम बात करते हैं, जब से पाकिस्तान बना है तब से लेकर अब तक अपने हाईएस्ट पीक पे है। आप समझ पा रहे हैं दोस्तों, 1964 के बाद में इतना ज़्यादा उछाल पहली बार देखने को मिला है पाकिस्तान के अंदर। और ब्लूमबर्ग का जो ये सर्वेक्षण है उसमें 37.2% की जो वृद्धि है और मार्च में 35.4% की वृद्धि के एवरेज के अनुमान से ये बिल्कुल सिमिलर सा हमें देखने को मिलता है। लेकिन ये वास्तव में बहुत ज़्यादा एक हॉरिफाइंग सिचुएशन है पाकिस्तान में लोगों के लिए। और देखिए, इन स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट के जो आंकड़े हैं उनसे हमें ये भी पता चलता है कि अप्रैल महीने में ट्रांसपोर्ट के जो दाम है पाकिस्तान में वो 56.8% बढ़ चुके हैं। और ये जो खाद्य महंगाई है, ये जो इकोनॉमिक क्राइसिस है, उसके साथ साथ आप इस तरह से भी इसको देख सकते हैं कि जो फूड क्राइसिस चल रहा है पाकिस्तान में, इसकी जो रेट हम देखते हैं, यानी जो फूड Inflation जो रेट है वो भी 48.1% के साथ बढ़ी है पाकिस्तान के अंदर। और साथ ही इसमें अलग-अलग तरीके से देखा जा रहा है कि यहाँ पर कपड़े हो, जूते हो, कोई भी चीज़ हो, उनकी रेट 21.6% से बढ़ चुकी है। और ये जो आवास होता है, पानी होता है, बिजली की लागत जो होती है, जो किसी भी आम इंसान के लिए ज़रूरी होती है, उसकी रेट जो है वो भी 16.9% से अपने हाईएस्ट पीक के ऊपर है। ऐसा शायद पाकिस्तान के लोगों ने तो कभी एक्सपीरियंस नहीं किया होगा इस सिचुएशन को। इवन अगर हम बात करें तो रिसेंटली 5 दिनों पहले की ये news है, पाकिस्तान ने अप्रूव कर दिया था कि जो मेडिसिन प्राइस है वो अब 20% इंक्रीज कर दी गई है, जबकि Inflation अपने पीक पर है और करेंसी का डिवैल्यूएशन हो चुका है उसके बावजूद, क्योंकि सरकार के पास में पैसे नहीं है। जो फॉरेक्स रिजर्व है वो बहुत ज़्यादा, बहुत मतलब बहुत ही ज़्यादा एक अजीब सिचुएशन में है, क्योंकि यहाँ पर फॉरेक्स रिजर्व बहुत कम बचा है बैंकों के अंदर। इसी वजह से आप समझ पा रहे हैं ये सिचुएशंस है। इवन जब बात करते हैं हम IMF की, तो यहाँ पर शाहबाज शरीफ की जो गवर्नमेंट है और IMF है, इनके बीच में कोई बात नहीं बन रही है, जबकि ये दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट हो चुके हैं। ऐसा कुछ news आर्टिकल्स में हमें देखने को मिला है, क्योंकि जो बैंकरप्ट पाकिस्तान है इसको कोई बेल आउट पैकेज नहीं मिल रहा है, इसकी वजह से IMF से कोई बात जो है वो नहीं बैठ पा रही है, क्योंकि IMF जो है 6.5 बिलियन डॉलर का एक बेल आउट पैकेज जो है वो एक प्रोग्राम के तहत कुछ कंडीशंस के साथ पाकिस्तान को देना चाहता है, लेकिन इसमें कंडीशंस काफ़ी ज़्यादा, अब ये मान सकते हैं कि कंपलसरी बन चुकी है, क्योंकि कंडीशंस में ये पता चला था कि जो फ्यूल के ऊपर, फ्यूल प्राइस के ऊपर टैक्स है उसको इंक्रीज़ कर दिया जाए, लेकिन पाकिस्तान के अंदर Inflation बहुत ज़्यादा है, इस वजह से सरकार जो है पाकिस्तान की वो इस तरह का जो कोई भी कदम है वो नहीं उठा पाएगी, क्योंकि वहाँ पर पेट्रोल और डीजल की जो कीमत है वो और भी ज़्यादा पहुँच सकती है इसकी वजह से, जो कि पाकिस्तान की सरकार नहीं करना चाहती, क्योंकि इस साल पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन भी है और IMF bail out fund आने वाले महीनों में पाकिस्तान को फूड और डीजल या फ्यूल जैसे जो आवश्यक एक्सपोर्ट है इनके लिए जो डिफाल्टर घोषित होने वाला पाकिस्तान है वो बनता हुआ हमें पता चल सकता है। इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हैं कि आईएमएफ दोबारा मदद करने से पहले पाकिस्तान से एक आर्थिक गारंटी मांग रहा है, तब जाकर मतलब ये जो एक फाइनेंशियल गारंटी है अगर पाकिस्तान की सरकार आईएमएफ को देती है तो ही आईएमएफ जो है एक बेल आउट पैकेज पाकिस्तान को दे सकता है, जिससे Pakistan food crisis, fuel crisis या फिर इसको इन्फ्लेशन भी आप थोड़ा बहुत मान सकते हैं, थोड़ा सा पॉलिटिकल क्राइसिस भी आप मान सकते हैं, जितनी भी प्रॉब्लम्स चल रही है इनको थोड़ा थोड़ा पाकिस्तान कम कर सकेगा और शायद आने वाले समय में इलेक्शन जो है पाकिस्तान में अच्छे तरीके से हो सकते हैं। इवन अमेरिका ने भी पाकिस्तान से इस बात को कहा है कि आप आईएमएफ के जो रिफॉर्म्स है, जो कंडीशंस हैं, इनको मूव फॉरवर्ड करिए, यानी इनको मानकर आप आगे चलिए, जिससे आपको कुछ बेल आउट पैकेज जो है वो आईएमएफ से मिल सके, नहीं तो कंट्री की सिचुएशंस बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाली है। और इस ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में इस बात को भी मेंशन किया गया है कि ये जो पाकिस्तान में अप्रैल में सिचुएशन है, इसका मतलब ये है कि मई के अंदर इन्फ्लेशन पीक पर रहने वाला है, मतलब इससे ज़्यादा इन्फ्लेशन हमें मई के महीने में देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ रिसेंटली पाकिस्तान ने यूएस से भी अर्ज किया था, एक रिक्वेस्ट करी थी कि जो मिलिट्री फाइनेंस है इसको रिस्टोर कर लिया जाए, क्योंकि ये पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप ये मान सकते हैं कि पाकिस्तान के जो डिप्लोमेट्स वहाँ गए थे यूएसए में, तब इस बात को काफ़ी ज़्यादा दोहराया गया था कि पाकिस्तान यूएस के साथ में जो मिलिट्री फाइनेंस है इसको फिर से रिस्टोर करना चाहता है। और फूड क्राइसिस की अगर हम बात करें पाकिस्तान में, तो ईयरली जो वेस्ट है फूड क्राइसिस वो बहुत ज़्यादा है। इवन इसको 4 बिलियन यूएस डॉलर के आसपास आंका गया है, जो कि बहुत कम किसी कंट्री का देखने को मिलता है, इवन जब पाकिस्तान में इन्फ्लेशन अपने पीक पर है उसके बावजूद भी। तो दोस्तों वैसे आप इसको सोशल क्राइसिस भी बोल सकते हैं कि पाकिस्तान कई तरह के जो प्रॉब्लम्स हैं इनके साथ आज प्रेजेंट टाइम पे चल रहा है। इवन एक ज़माने में 1960s में पाकिस्तान ज़्यादा डेवलप था भारत से। ऐसा कहा जाता है कि जो पर कैपिटा इनकम है उसकी अगर हम बात करें तो 1960s के एरा में इंडिया से ज़्यादा पर कैपिटा इनकम पाकिस्तान के लोगों की हुआ करती थी। लेकिन आज ये हालत है कि जो इन्फ्लेशन रेट है वो 1964 में अब तक की हिस्टोरिकल जो पीक है उस पर हमें देखने को मिली है। तो एग्जैक्टली दोस्तों ये सब कुछ चल रहा है पाकिस्तान में। आई होप आपको ज़रूर कुछ पता चला होगा। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं, अगर आपने adda247 एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड करें, काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्स अवेलेबल हैं।
आप प्री प्लस मेंस की Live Foundation Batch के साथ तैयारी कर सकते हैं जो एक मई से शुरू हो चुका है, सिर्फ नौ हज़ार रुपये में। सिर्फ नौ हज़ार रुपये में आप एक साल तक लाइव क्लासेस के साथ यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं। सिंपली आपको adda247 एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और जो कूपन कोड है उसमें वाई फाइव सेवन टू जो कोड है वो लगाना है। जैसे ही आप ये कोड लगाएंगे आपको सीधा अठहत्तर परसेंट के जो आसपास डिस्काउंट है वो मिल जाएगा और बहुत कम प्राइस में आप यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं। और किसी भी कोर्स को एनरोल करने के लिए वाई फाइव सेवन टू जो कोड है वो लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। ये था दोस्तों इस वीडियो में। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ मैं आगे मिलता रहूँगा आपसे। धन्यवाद।